हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हो? होप करता हूँ आप सभी लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, आज है 24 नवंबर 2022 और आज की इस वीडियो हम लोग बात करेंगे यूपी बीएड डायरेक्ट एडमिशन 2022 के बारे में, सीटेट के बारे में बात करेंगे और स्कॉलरशिप डेट के बारे में हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे। तो इस वीडियो को पूरी ज़रूर देख लीजिएगा। कुछ भी डाउट्स बचता है तो लास्ट में आप लोग डाउट अपना क्लियर कर सकते हैं कॉमेंट बॉक्स में, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ऐसी अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जो भी अपडेट रहेगी वो अपडेट आपको सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से ही देखने को मिलेगी। वीडियो स्टार्ट करने से पहले हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे सीटेट एग्जाम की बेस्ट बुक के बारे में, जो कि है चक्षु प्रकाशन की। यहाँ पे देख सकते हैं, अगर आप लोग लैंग्वेज में संस्कृत लिए हैं, 30 में 30 स्कोर करना है तो आप लोग चक्षु प्रकाशन की बुक से आप लोग अपनी प्रिपरेशन कर सकते हैं। इस बुक का कवर पेज देख सकते हैं, ये पेपर वन एंड पेपर टू के लिए उपयोगी है। अट्ठाईस से ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दो हज़ार ग्यारह से बाईस तक के प्रीवियस पेपर्स आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। नए पाठ्यक्रम पर आधारित है यह पुस्तक, हर हाल में अन्य पुस्तकों से श्रेष्ठ है, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हैं एनसीईआरटी पैटर्न पर आधारित है। साथ ही जो है चक्षु प्रकाशन की सीटेट एग्जाम की प्राइमरी लेवल की गाइड बुक भी आती है। इसमें सभी सब्जेक्ट के क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। तीन हज़ार से ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, चार सॉल्व पेपर आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। एनसीईआरटी पुस्तकों पर आधारित है। और साथ ही प्रैक्टिस करने के लिए इनकी जो है प्रैक्टिस करने की बुक भी आती है। प्रैक्टिस सेट की बुक में आपको दो हज़ार से ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, सात सॉल्व पेपर, दस प्रैक्टिस सेट आपको अलग से देखने को मिलेगी। और पाँच सब्जेक्ट जो होते हैं, पाँचों सब्जेक्ट की अलग अलग चक्षु प्रकाशन की बुक आती है। हर मार्केट पर आपको बहुत ही आसानी से मिल जाएगी। ऑनलाइन भी ले सकते हैं आप लोग। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले हम सीटेट के बारे में बात करेंगे। देखिए, आज है 24 नवंबर और आज सीटेट की आवेदन की अंतिम तिथि है और कल जो है सीटें बढ़ा दी गई। यहाँ पे देख सकते हैं उत्तर प्रदेश में जो है छब्बीस हज़ार सीटें भरा गई हैं, ठीक है, मतलब बढ़ा दी गई हैं। कल इसकी सीटें बढ़ाई गई और शाम तक तुरंत सीटें फुल हो गई हैं। तो मैं बता दूं, अगर अभी तक आप लोग जो है सीटेट का फॉर्म नहीं भरे हैं तो आप लोग अदर स्टेट में आप लोग जो है दे सकते हैं। अगर उत्तर प्रदेश के किसी सिटी में नहीं मिल रहा है, ठीक है, अभी तो बहुत सारी सिटियों में खाली है, तो तो आप लोग अदर स्टेट में जाके दे सकते हैं अपना एग्ज़ाम। जैसे आपका फर्स्ट टाइम है, डीएलएड या बीएड कंप्लीट है, आपको देना है तो आप लोग अदर स्टेट में जाके दे सकते हैं। अदर स्टेट में अभी बहुत सारी सीटें खाली हैं, ठीक है, तो तुरंत फुल भी हो गई हैं, ठीक है। और अंतिम तिथि आज है, ध्यान रखिएगा। यहाँ पे देख सकते हैं लास्ट डेट फॉर रजिस्ट्रेशन चौबीस ग्यारह और फीस कल तक आप लोग कटवा सकते हैं पच्चीस तक, ठीक है। चलिए अब हम बात करते हैं बीएड डायरेक्ट एडमिशन 2022 के बारे में। मैं बता दूं, बीएड डायरेक्ट एडमिशन 21 तारीख से स्टार्ट हो गया है और कल तक आपका डायरेक्ट एडमिशन होगा, ठीक है। अगर आप लोग फॉर्म भरे थे तो आप लोग डायरेक्ट एडमिशन किसी भी कॉलेज में जाके ले सकते हैं जिस कॉलेज में सीट खाली हो, ठीक है। बहुत सारे कमेंट आ रहे कि सर बहुत पैसा ले रहे हैं, तो देखिए पैसा फिर लेते हैं, पैसा तो लेते ही लेते ही वो लोग एक्स्ट्रा चार्जेस जो लगते हैं इकट्ठा एक ही बार में ले लेते हैं, ठीक है। तो कल तक आपका एडमिशन होगा और कल के बाद जो अल्पसंख्यक कॉलेज हैं, जो अल्पसंख्यक सीटें होती हैं, केवल उसी में एडमिशन होगा। I think 27 तारीख से होगा, 27 नवंबर से होगा, ठीक है, जो कि मैं परसों बताया था, ठीक है, कल मैं बता दूंगा फिर से, ठीक है। तो 27 तारीख से अल्पसंख्यक वालों का होगा, बाकी डायरेक्ट एडमिशन जो आपका होगा वो कल तक होगा, ठीक है। बहुत सारे लोग परेशान हैं जो भाई पूल काउंसलिंग में एडमिशन लिए हैं। अभी बहुत सारे जैसे यूनिवर्सिटियों में बीए का एडमिशन हुआ है तो वो लोग जो है स्कॉलरशिप का फॉर्म नहीं भर पाए हैं क्योंकि 7 नवंबर इसकी जो है लास्ट डेट थी। बहुत सारे लोग परेशान हैं कि सर डेट बढ़ेगी या नहीं बढ़ेगी। तो देखिए बस शासन का आदेश आ जाए इसकी डेट बढ़ जाएगी और डेट बढ़ेगी, 100% बढ़ेगी, ठीक है। बहुत सारे लोग कमेंट कर रहे थे कि सर हमने फॉर्म भर दिया है, ठीक है, और हमारी scholarship kab aaegi. तो मैं बता दूं 26 से 28 दिसंबर से स्कॉलरशिप बढ़ना स्टार्ट हो जाएगी और ये जनवरी से फरवरी तक इसका प्रोसेस चलेगा, ठीक है। तो स्कॉलरशिप की डेट बढ़ेगी भाई, कोई भी अपडेट आएगी तो मैं आपको तुरंत बताऊंगा इसी चैनल के माध्यम से। बस आपको चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है ताकि कोई भी अपडेट आए वो अपडेट आपको सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से ही देखने को मिल सके।
इसके अलावा कुछ भी डाउट्स अगर आपके मन में रह गया हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो पे। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। Thank you so much.